आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, the question is read the statement and conclusion carefully, assuming that the information in the statement is true even if they appear to be at variance with commonly known fact. Select which of the conclusion logically follow from the statement and beyond reasonable doubt. तो यहाँ पे स्टेटमेंट दिए गए हैं और कंक्लूजन दिए गए हैं, तो हमें बताना है कि कौन सा कंक्लूजन स्टेटमेंट को फॉलो कर रहा है। तो जैसे कि यहाँ पे जो फर्स्ट स्टेटमेंट है वो कह रहा है ऑल क्रेयॉन्स आर पेन। तो लेट्स से ये क्रेयॉन्स है और ये वाला सर्कल रिप्रेजेंट कर रहा है पेन्स को। तो यहाँ पे जो फर्स्ट स्टेटमेंट में बोला गया है वो बोला गया है कि जो जितने भी क्रेयॉन्स हैं वो पेन्स हैं। तो ये वाला जो अंदर वाला सर्कल है ये रिप्रेजेंट कर रहा है क्रेयॉन्स को और बाहर वाला सर्कल रिप्रेजेंट कर रहा है पेन्स को। सेकेंड स्टेटमेंट में बोला गया है ऑल पेन्स आर निब्स, जितने भी पेन्स हैं वो निब्स हैं। तो यहाँ पे ये जो बड़ा वाला सर्कल है ये रिप्रेजेंट कर रहा है निब्स को, ठीक है। यहाँ पे हमने ड्रॉ कर लिया, जो स्टेटमेंट से जो फिगर ड्रॉ हो रही है वो हमने ड्रॉ कर ली। उसके बाद उसके बाद आई कंक्लूजन में। फर्स्ट कंक्लूजन कह रहा है ऑल क्रेयॉन्स आर निब्स, जितने भी क्रेयॉन्स हैं वो निब्स हैं। तो ये वाला सर्कल जो है ये क्रेयॉन्स है और ये और जो बाहर वाला सर्कल है बड़ा सा वो रिप्रेजेंट कर रहा है निब्स को। तो ये जो निब्स वाला सर्कल है इसके अंदर ये इंक्लूडेड हो रहा है, तो इसका मतलब यहाँ पे कंक्लूजन दिया गया है ऑल क्रेयॉन्स आर निब्स, ये ट्रू है, ठीक है। उसके बाद सेकंड जो कंक्लूजन है वो है ऑल निब्स आर क्रेयॉन, जितना भी निब्स है वो क्रेयॉन है, ठीक है। तो ये वाला जो पार्ट है ये वाला पार्ट क्रेयॉन्स नहीं है, सिर्फ ये वाला पार्ट ही क्रेयॉन्स और निब्स है, लेकिन हम इस वाले पार्ट को नहीं कह सकते कि ऑल निब्स आर क्रेयॉन। तो यहाँ पे ये जो सेकंड कंक्लूजन है फॉल्स है। तो यहाँ पे कौन सा कंक्लूजन फॉलो कर रहा है, सिर्फ फर्स्ट वाला फॉलो कर रहा है, इसलिए यहाँ पे हमारा जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा option two, only one follow, मतलब, मतलब सिर्फ फर्स्ट कंक्लूजन ही फॉलो कर रहा है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।